से लॉइ यह अपको बता रहा था यहां स्नू बहुत पढ़ती है बहुत स्नू पढ़ती है इस पूरी लोकेशन पे इस स्वें हम थर्ड फ्लोर पे हैं और यह स्टेरकेस से स्टेरकेस से आप उपर आते हो यहां पे लिफ्ट का प्रोवेजन है जो कि इक दो महिने में जो यह बोल रहे हैं आन अरिसम लग जाएगे तो जैसे अप लिफ्ट से आते हैं तो सामने यह आपका फ्लाइट आगया एंटर करते ही यह आपका टू बेच के फ्लैट है यह आपका ड्राइंग डाइनिंग आगया आप देख सकते हो मैं आपको चारों एंगल से दिखाता हूं यह semi furnish flat है यह आपका drawing dining आ गया तो अगर मैं इस flat की बात करूँ तो locations बरोग पड़ेगी यह snowfall area है यहाँ पे snow काफी पड़ती है और यह आपका drawing से पहला view है आप देख सकते हैं इदर और यहां से आपका इस flat का यह drawing और dining area यह चोटा सा जैसे आप आप एंटर करते हो चोटा सा आपका store है इसको आप पूजा घार store कुछ भी बना सकते हो तो यह हम एंटर करके यह आपकी entrance है जैसे हम विदर जाते हैं अपने left hand side तो यह आपका first bedroom है first bedroom आप देख सकते हो 10 by 11 का यह first bedroom है और इसके साथ यह wardrobe आ गया सामने आपका और वार्डूप के साथ आपका यह washroom आ गया तो यहां से एक विव आप अपने पूरे का देखिए यह फॉल से लिंग है और इसकी विंडो से जो विव है बहुत ही अच्छा विव है आप देख सकते हो यह पूर आपको सामने सोलन नदर आ रहा है और आम शूर जब रात को अंधेरा होता होगा तो यह lights बहुत अच्छे लगते होंगी like आपको लगता होगी तारे चमक रहे हैं उससे साथ से क्योंकि रिहायश है सामने इतने घर बने हुए तो मेरे हिसा आप से night view बहुत ultimate है रही बाद स्नोफॉल की तो यहाँ snowfall बहुत होती है बहुत जादा होती है इस locations पे क्योंकि इस समय हम hilltop पे बैठा हुए है तो दोस्तों यहाँ से भी आपकी balcony है सामने एक छोटी से balcony आप देख सकते हुए है और इसकी entrance यहाँ से भी है और kitchen से भी है तो हम चलते हैं अपने drawing dining में drawing dining के साथ यह आप आपका connected है दोनों साइट से मतलब उस bedroom से भी इस bedroom तक connected है और मैं आपको दिखा देता हूं यह वास्ट्रू में फिटिंग से लगी बट यह फिटिंग लग जाएगी जैसे आप इसको अकुपाई करते हैं लेते हैं तो यहाँ से यह आपका है kitchen जिसमें की cabinets वगरा लगी है आपको गंदा लग रहा होगा क्योंकि और विस यह बात है अभी इसमें पनिया भी लगी हुई है बट धिरे-धिरे जिससे आप लोगे एक बार final finishing करके हम आपको यह flat देंगे so kitchen से जैसे आप इदर आते हों सामने आपके छोटे से बालकोनी है यहाँ पे आप अपना चाय वगरा बना सकते हैं पी सकते हैं शाम को enjoy कर सकते हैं अपना और triangle बालकोनी है और इस बालकोनी से आप व्यू देखिए यह आपको पूरा बरोक का व्यू नजर आ रहा है और यहाँ से आप देखें sky और यह आपका यहाँ से green valley व्यू यह निचे कोठी है और सामने आपको गाड़िया नजर आ रही है जो कि मारूठी की गाड़िया so let's move on to our second bedroom फिर अंदर चलते हैं यह drawing dining आ गया kitchen आ गया kitchen के साथ आपका यह second bedroom आ गया यह आप देख सकते हो second bedroom के साथ आपका आप कह सकते हैं कि यह washroom plus wardrobe fall ceiling हुई पड़ी है और यह second bedroom थोड़ा सा बड़ा है जिसको आप master bedroom बना सकते हैं I think 10 by 12 या 13 का bedroom है और इसकी इस खिटकी से भी आप view देख सकते हैं और इसके बाद यह आपकी यह बालकोनी आगी बालकोनी से भी आप view देख सकते हैं कि दोस्तों अच्छी जगा है total isolation में भी नहीं है कई बार हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा isolation में जगा होती है isolation में नहीं है लोग रहते हैं आज पास आप बसावट देखी यह सारे लोग रह रहे हैं यहाँ पर इधर भी काफी कोटी है बरोक है आपको रहने खाने का सारा समान और हिल टॉप है तो यहाँ पर मौसम भी अच्छा रहता है बाकी शेहरों से क्योंकि 6000 फीट की हाइट पर है बरोक और म पूरा का पूरा गार्डन बरफ से ढखा हुआ था तो उस पॉइंट अभी से और अगर आप यह फ्लाट लेना चाहते हैं आपको पसंद आया है तो आप हमें नीचे नंबर्स हमारे फ्लाश हो रहे हैं उनसे आप उन पर आप कॉल कर सकते हो और रही बात 2023 की तो दोस्तों आपके लिए कुछ अच्छी और प्रॉपर्टीज अच्छे शहरों पे अच्छी लोकेशन्स पे हिल टॉप पे भी लेके आए या कोई आई सोलेशन में है या सेहर के भीच में बजटेट प्रॉपर्टीज लेकर आए तो हमारा प्रयास रहेगा कि हम आपको आने वाले टा कि सो आई होब कि दोस्तों हमारी ही प्रॉपर्वर्टी पसंद आई होगी तो मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए तो आप इस वीडियो को देखें को डॉट होता है को चुर्स आपको आता इसप्रॉपर्व धुरू या कुछ अगले वीडियो में तब तक के लिए have a great day, take care, bye bye जया हिंद